रायपुर समेत प्रदेश के कई हिस्सों में आज भी गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है, यानी आने वाले कुछ दिनों तक बारिश और बादल यही स्थिति में बने रहेंगे। बंगाल और अरब सागर से लगातार नमी आ रही है, साथ ही प्रदेश के ऊपरी हिस्से में द्रोणिका के गुजरने से बारिश की गतिविधियाँ बनी हैं। मौसम विभाग ये कह रहा है कि परिस्थितियाँ सामान्य होने में अभी एक हफ्ते का वक्त और लगेगा। इसके बाद गर्मी बढ़ने के आसार हैं। मामले में संजय बैरागी मौसम विज्ञान केंद्र से बातचीत की हमारे सहयोगी ने।
महीने की शुरुआत में मानसून जैसे हालात छत्तीसगढ़ में पैदा हो गए, ऐसी स्थिति क्यों बनी? हमारे साथ बात करने के लिए मौसम विभाग के संजय बैरागी जी हैं, उनसे हम बात करेंगे। सर, मई महीना शुरू हो चुका है, इस समय भीषण गर्मी रहती है, लेकिन छत्तीसगढ़ में मानसून जैसी स्थिति पैदा हो गई है, लगातार बारिश हो रही है, क्या क्यों ऐसे हालात अभी पैदा हो रहे हैं?
देखिए, ये छत्तीसगढ़ के ऊपर जो है जो सिस्टम बना है, ट्रॉफ है और सर्कुलेशन बना है, जिसके चलते उसके प्रभाव के कारण छत्तीसगढ़ में ऐसी बारिश हो रही है। और जो सर्कुलेशन, ये एंटी साइक्लोनेशन बहुत दिनों से जो बंगाल की खाड़ी में है, उसका असर पड़ रहा है छत्तीसगढ़ में, और अरब सागर से भी ह्यूमिडिटी आ रही है, जिसके कारण जो है छत्तीसगढ़ में लगातार पानी गिर रहा है। और वर्तमान स्थिति ये है कि छत्तीसगढ़ में आज जो है पूरे छत्तीसगढ़ में खास करके रायपुर और बस्तर संभाग में पानी की संभावना है और अगले दो तीन दिन तक बस्तर संभाग में ऐसी स्थिति बनी रहेगी, लेकिन जो है ज़्यादातर हिस्सों में जो ड्राई वेदर शुरू हो जाएगा। गर्मी का उम्मीद करें तो ये एक हफ्ता लग जाएगा, क्योंकि अभी पूरा वातावरण जो है नॉर्मल से बहुत नीचे है, तो इसको बैलेंस आते तक टाइम लगेगा, नहीं एक हफ्ता लग जाएगा अपने फोर्टी के आसपास आने के लिए।
बिल्कुल, हमारे साथ मौसम विभाग के संजय बैरागी जी, जिन्होंने बताया कि अगले एक हफ्ते तक बस्तर के कई इलाकों में जो है बारिश हो सकती है और गर्मी जो है अगले एक हफ्ते बाद ही प्रदेश में गर्मी का सामना करना पड़ सकता है। फिलहाल आने वाले एक दो दिनों में बस्तर में बारिश के साथ रायपुर के भी कई इलाकों में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। कैमरामैन मलकीत के साथ स्वप्निल गौरखेड़े, INH news, Raipur.